लच्च, प्रवल लच्च, किसी आदमी को जिन्दा रख सकते हों, चाहे उसकी सारी की स्थिती कैसी वियो मेरे मित्र की पडोस में एक महिला थी, उन्हें तभी कैंसर हो गया था, जब उनका पुत्र केवल दो साल का था इतना ही नहीं, बिमारी का पता चलने से तीन महिले पहले ही उनके पती की बित्व हो गई थी, उनके डाक्टरों ने उन्हें कोई दिलासा नहीं दिया, परंत कुस महिला ने हार नहीं मानी उनका संकल्प था कि वे अपने दो साल के बच्चे को सफलता पुर्वक कालेज की पढ़ाई पुरी करवाएंगी अपने पती द्वारा छोड़ी गई, छोटी सी किराने की दुकान, चला कर उन्होंने पढ़ाई के लिए पैसे जुटाना सुरू किये उनके बहुत से आप्रेशन हुए, हर बार डाक्टर यहीं कहते थे, बस कुछ महीने और कैंसर तो कभी खत्म नहीं हुआ, परन्त कुछ महीने खीचते चले गए और 20 साल बन गए उन्होंने अपने बच्चे को सफलता प्रुवक कालेज की पढ़ाई खत्म करते और डिगरी लेते देखा, इसके छो हफ्ते बाद वे चल बसी, लच्च, प्रबल लालसा में इतनी सक्ती थी, कि वे मौत से दो दसक तक लड़ती रही, लंबे जीवन के लिए लच्च का प् प्रियोग कीजिए, दुनिया की कोई भी दवा और आपका डाक्टर भी यह मानेगा, जीवन को बढ़ाने में इतनी सच्चम नहीं होती, जीतनी की कुछ करने की इच्चा होती है, किसी भी लच्च को हासिल करने में कदम दर कदम चलने के तरीके की जरुरत होती है, कई बार ऐसा लगता है, जैसे कोई अचानक सफल हो गया है, परन्तु अगर आप ऐसे लोगों की इतिहास को देखें, जो अचानक चोटी पर पहुँचते दिखें, तो आप पाएंगे कि उन्होंने पहले काफी जमिनी तयारी की थी, और जो तथा कथित सफल लोग अपनी प्रसिद सफलों से बनती है, उसी तरह सफल जिन्दगी हमारे छोटे-छोटे कामों से ही बनती है,